अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले बड़ी साजिश का भांडाफोड़ हुआ। यहां बड़ी वारदात को अंजाम देने का प्लान किया जा रहा था। इस मामले में यूपी एटीएस ने तीन संदिग्ध लोगों को पकड़ा है। ये तीनों आरोपी राजस्थान के रहने वाले हैं। फिलहाल यूपी एटीएस की हिरासत में इन तीनों आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। बताया जा रहा है कि तीनों बस से अयोध्या पहुंचे थे और यहां पर संदिग्ध हालत में घूम रहे थे। इन गिरफ्तार आरोपियों की पहचान शंकरलाल, अजीत कुमार और प्रदीप पूनिया के तौर पर हुई है। जानकारी के मुताबिक आरोपी अपनी गाड़ी में धार्मिक झंडा लगाकर अयोध्या की रेकी कर रहे थे। इस पूरी वारदात का खुलासा आरोपी शंकरलाल ने किया है। खास बात यह है कि इसके तार कनाडा से भी जोड़े जा रहे हैं। आरोपी शंकरलाल कनाडा में मौजूद खालिस्तानी समर्थक हरमिंदर उर्फ लांडा से संपर्क में था। हरमिंदर ने शंकर से रेकी करने को कहा था। जानकारी सामने आई है कि ऐसा करने के लिए खालिस्तानी आतंकी गुरु पतवंत ने कहा था। साथ ही अयोध्या का नक्शा भी भेजने को कहा था। कनाडा में मौजूद इस शख्स के कहने पर ही तीनों आरोपी अयोध्या पहुंचे थे।
एटीएस अयोध्या की तरफ से एक सूचना आई थी कि वहाँ तीन संदिग्ध आदमी पकड़े हैं, जिनमें दो आदमी सीकर के हैं और एक आदमी झुंझुनू का बताया, जिसका नाम अजीत कुमार शर्मा बताया, जिसके बारे में मालूमात किया गया तो झुंझुनू के सदर थाने का रहने वाला है। उसमें एक मुकदमा उसका 2022 में तीन सौ पैंसठ में दर्ज हुआ है और उसमें उसका चालान भी हो चुका। अब वो कब बाहर आया, उसके बाकी और क्या क्या हालात रहे हैं, वो सब अब जानकारी ली जाएगी। और इससे संबंधित जो उसके मुकदमे से संबंधित सूचना है वो एटीएस अयोध्या को प्रेषित की जा चुकी है।
सर, राजस्थान में एटीएस या एसओजी भी इस मामले में कोई
देखिए, वो तो अब उनके अधिकारी बताएंगे।
नहीं, कोई अपने से कोई जानकारी मांगी?
संभवतः नहीं, मेरे से अभी तक जो सूचना आई है वो केवल और केवल एटीएस अयोध्या की तरफ से आई है। बाकी सूचना जो हमने दी है वो मुख्यालय को प्रेषित कर दी है।
अच्छा, परिवार के बारे में कोई जानकारी?
नहीं, ऐसा अभी तक कुछ नहीं, और जानकारी जुटाई जा रही है क्योंकि इसके बारे में एक ही मुकदमा है और अन्य थानों से पता करवाया जा रहा है कि उन थानों में इसके प्रति कोई और मुकदमे है या नहीं है।